नमस्कार दोस्तों, welcome back to my channel. आज बनाते हैं मटन मसाला, एकदम बेसिक सा रेसिपी जिसे आप आसानी से घर पे भी बना सकते हैं बिना किसी खास मसाला के। दोस्तों एक किलो मटन करी कट का इस्तेमाल कर रहे हैं, इसमें नल्ली चाप बोटी का जो रहता ही है बेसिक सा। मटन को अच्छे से धो के एक छन्नी में रख दें ताकि उसका जो पानी है वो नितर जाए। दूसरी साइड एक लगन लेंगे, उसमें डालेंगे ऑयल। ऑयल थोड़ा गर्म हो जाएगा, उसके बाद उसमें डाल देंगे थोड़ा से खड़े मसाले, बेसिक से हैं जैसे कि तेज़ पत्ता, दालचीनी, बड़ी इलायची, छोटी इलायची, लौंग, थोड़ा काली मिरी, थोड़ा मेस। हल्का जैसे तड़क जाए then उसमें ऐड कर लेंगे स्लाइस किया हुआ अनियन। प्याज को लाइट गोल्डन ब्राउन होने तक पकाते रहिएगा धीरे धीरे, थोड़ा टाइम लगता है, पेशेंस का गेम है। इसी कुछ इस तरह से जब कलर आ जाए then इसमें ऐड कर लेंगे वो मटन जो हमने धो के रखा हुआ था छन्नी में ना। अब इस स्टेज पे मटन को अच्छे से भुनाई करना जरूरी है दोस्तों। यहाँ पे तकरीबन पंद्रह मिनट लग जाएंगे भुनाई करते हुए। यहाँ पे जो फ्लेम है उसकी जो हीट है उसको एकदम हाई करके रखा है, हाई हीट पे इसको भूनना पड़ता है। एक बार मटन अच्छे से भुन जाए ना तो आधा काम तो हमारा यहीं निपट जाता है दोस्तों। आप चाहिए तो मटन को पहले से मैरिनेट करके भी रख सकते हैं, जैसा कि बेसिक सा होते ही है, जिंजर गार्लिक पेस्ट, नमक, मिर्ची एंड थोड़ा सा दही वगैरह डाल के भी, बट एकदम बेसिक सा जैसा कि मैं बता रहा हूँ इस तरीके से भी आप बना सकते हैं। स्वाद अनुसार जाएगा नमक। नमक डालने के बाद अगेन इसको थोड़ी देर और भून लेना है मटन को। आप देख सकते हैं ऑलमोस्ट कितना इसका कलर चेंज हो चुका है। अब साथ ही साथ डाल देंगे इसमें दो टेबल स्पून के करीबन जिंजर गार्लिक पेस्ट। यहाँ पे जिंजर एंड गार्लिक का जो रेशो है वो फिफ्टी फिफ्टी है दोस्तों। अब जिंजर गार्लिक पेस्ट डालने के बाद अगेन इसको हमें दस से बारह मिनट भून लेना है। जैसे ही जिंजर गार्लिक पेस्ट भी अच्छे से भुन जाएगा, उसका रॉनेस निकल जाए, then हम इसमें ऐड कर लेंगे थोड़े से पाउडर स्पाइसेस। एकदम बेसिक से मसाले हैं जो घर घर में अवेलेबल रहते हैं। यहाँ पे इस्तेमाल कर रहा हूँ डेगी चिल्ली पाउडर, धनिया पाउडर, जीरा पाउडर एंड गरम मसाला। डेगी चिल्ली की जगह पे आप रेगुलर चिल्ली पाउडर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मसालों को धीमी आंच पे भून लीजिए। जैसे ही भुन जाए then इसमें ऐड कर लेंगे टमाटर का पेस्ट। दो से तीन मीडियम साइज के टमाटर लिए थे, मिक्सी जार में पीस लिए थे अच्छे से। उसके बाद इसमें ऐड कर टमाटर डालने के बाद फिर से मटन की भुनाई कर लेंगे अच्छे तरीके से, जब तक कि मटन में जो टमाटर हमने डाला था वो भी अच्छे से कुक ना हो जाए। तो आप देखेंगे थोड़ी देर में आठ से दस मिनट बाद कुछ इस तरह से कलर चेंज होना चालू हो जाएगा। इसी इस स्टेज तक लाना है। Then इसमें ऐड कर लेंगे यहाँ पे आधा कप बीट किया हुआ दही। जी हाँ दोस्तों, दही डालने के बाद फिर से मटन को अच्छे से भून लेना है। सात से आठ मिनट इसकी भुनाई कर लेंगे दोस्तों। आप चाहिए तो टमाटर को स्किप करके सिर्फ दही का ही इस्तेमाल भी कर सकते हैं। बहुत ही बढ़िया कॉम्बिनेशन है दोस्तों मटन के साथ दही का एंड प्याज का ऑफ कोर्स। स्टार्टिंग से लेकर अभी तक हमने कितने स्टेजेस में मटन को भून लिया है, नो कुछ भी मसाले डाल रहे हैं, भून रहे हैं, दही डाला भूना, टमाटर डाला भून रहा है, तो भुनाई बहुत ही इंपॉर्टेंट है। उसी से ही डिसाइड होगा आपका मटन किस दिशा में जा रहा है। You see कुछ इस स्टेज तक लाएं। अब इस स्टेज में ऐड कर लेना है गर्म पानी। डेढ़ से दो लीटर गर्म पानी डाल दीजिए, ठंडा पानी ना डालें, इस चीज़ का विशेष ध्यान देना है तो आपका जो मटन है वो रबड़ी हो जाएगा, बाद में दिक्कत हो जाएगी कि भाई मटन पका नहीं बराबर। अब इस स्टेज पे दो लीटर के करीबन पानी डाला, गर्म पानी। अब कवर कर लेना और धीमी आंच पे मटन को 15 से 20, 20 से 25 मिनट बीच बीच में चेक करते रहिएगा कि कितना कसर है, उस हिसाब से पकाना है दोस्तों। You know फिलहाल 20 से 25 मिनट के लिए कवर करके पका लेते हैं। 20 से 25 मिनट के बाद हमने देखा थोड़ा सा इसका जो ग्रेवी है वो रिड्यूस हो चुका है और थोड़ा बहुत इसमें कसर है। तो हार्डली अभी यहाँ पे दस से बारह मिनट और पकाऊंगा कवर करके, जो मटन है तैयार हो जाएगा। मेक श्योर जो गैस की फ्लेम है उसे धीमे रखिए। दस से बारह या पंद्रह मिनट के बाद हमने चेक किया तो जो मटन है हमारा परफेक्टली कुक हो चुका है, ग्रेवी भी गाढ़ापन आ चुका है दोस्तों। अब इस स्टेज पे हमें कुकिंग कर देनी है स्टॉप, गर्मा गर्म इसको सर्व कर लेना है। अब दो ऑप्शन है, आप चाहिए तो इसमें थोड़ा सा पानी डाल के ग्रे एज ए ग्रेवी ना करी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो मैंने जैसा कहा कि बेसिक से मसाला बना रहा हूँ, मटन मसाला, तो मैंने थोड़ा थिकनेस रखा है, थोड़ा लटपटा ही खाने में मज़ा आता है मटन मसाला you know. बाकी आप अपने पसंद के हिसाब से ग्रेवी का टेक्सचर गाढ़ा या पतला रख सकते हैं, टोटली ऑप्शनल है दोस्तों। उम्मीद है आप लोगों को रेसिपी ज़रूर पसंद आएगी। Thank you for watching.